तो वहीं अफगानिस्तान में दो हफ्तों से हो रही भावी बारिश के कावड़ 315 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है तालिबानी अधिकारियों का कहना है कि अभी भी मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है वहीं मीडिया के मताबिक वर्ड फूट प्रोग्राम यानि कि डबलू एफपी ने 12 मुई को बताया कि सबसे ज़्यादा नुकसान बदश्खा, घोल, बलगाम और हैरात में हुआ है भावी बारिश के कावड़ 16 सो लोग घायर है और 2000 से ज़्यादा घर बह चुके है जबलू एफपी ने सोशल मीडिया पोस्ट में बताया कि अचानक आई बार्ड ने अफगानिस्तान को तबाह कर दिया बलगाम में सबसे ज़्यादा मौत हुई है